प्रस्क्राइब करें दैस्पीड स्टडी चैनल को और घंटी वाले बैल आइकन को जरूर दबाएं हेलो दोस्तों आपका अपने परिवार दैस्पीड स्टडी पर एक बार फिर से सवागत है दोस्तों और आज हम लोग जो है reasoning में आईसा topic पढ़ेंगे दोस्तों जो कि एक प्रस्न एक प्रस्न आपको इससे air force में मीडेगा दोस्तों और मैंने आपको कल एक video दिया था दोस्तों कल आपकी class नहीं चली थी लेकिन आपको video मैंने दिया था जिसमें figure counting का वीडियो था दोस्तों वो class आप लोग जरूर देख लीजेगा क्योंकि उसको जो है मैं live में नहीं पढ़ाऊंगा दोस्तों वो class आपको वहीं पर मिलेगी तो इसलिए उसको आप जरूर देख लीजेगा एक बार जल्दी से share कर दीजी दोस्तों एक बार सभी लोग share कर दीजी दोस्तों और हम लोग आज नया चीज श्टार्ट करेंगे तो एक बार आप share करेंगे दोस्तों नील प्रताप share करेंगे आप सेखर, विशाल, share करेंगे आप भी गोरो, आसिफ, आयूस, चंदन, किसन आप भी share करेंगे सोनू, आक्रित भदवर्या, सुभास गोद्रा आप सब एक बार share कर दीजी दोस्तों एक बार आप सब share कर दीजीए और आज हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों एक नया टॉपिक एक नया टॉपिक दोस्तों जो कि है आपका work and time या फिर दोस्तों कार्य और समय एक प्रस्नित से बनता है दोस्तों एक प्रस्नित से बनता है और वो किस तरह बनता है कि आगर पांच मजदूर किसी काम को दस दिन में करते हैं तो दो मजदूर उस काम को कितने दिन में करेंगे दोस्तों या फिर 5 मजदूर 2 घंटे प्रती दिन काम करके किसी कार को 6 दिन में पूरा करते हैं तो 3 मजदूर 2 घंटे काम करके उसे किरने दिन में पूरा करेंगे अर्थार दोस्तो इस तरह का जो प्रस्ट होता है वो कैसे पूछा जाता है कैसे लगाया जाता है आज हम उस पर चर्चा करेंगे दोस्तों तो बने रही है हमारे साथ और एक बार आप लोग सभी लोग जय ही लिखे दोस्तों एक बार जल्दी से जय ही लिखे उसके बाद हम क्लास इस्टार्ट करते हैं दोस्तों एक बार जल्दी से जय ही लिखे दोस्तों और लाइक करिए देख रहा हूँ लाइक बहुत कम है दोस्तों लाइक बहुत कम है तो देखिए के दोस्तों यदि यमवन व्यक्ति किसी कार को किसी कार को डीवन दिन में करें करें तो यमवन व्यक्ति तीटू समय में या तीटू समय कारे करके डीटू दिन में करें अगर दोस्तों इस तरह का प्रस्ण रहे तो होता क्या है यमवन व्यक्ति दीवन टीवन बराबर दोस्तों यम टू डीटू टीटू होता है मतलब दोस्तों यमवन डीवन टीवन बराबर यम टू डीटू टीटू होता है जहां पर यम आदमियों की संख्या है डी दिनों की संख्या है और टी आपका समय है कि एक घंटे कार हो रहा है दो घंटे कार हो रहा है तीन गंटे कार हो रहा है और दोस्तों वही अगर कारी की बात की जाए कि अगर इतने आदमी एक कारी को इतने दिन में करते हैं तो इतने आदमी दस कारी को कितने दिन में करेंगे दोस्तों तो कारी आपका नीचे लिखा जाता है वहीं दोस्तों चम्ता की बात की जाए चम्ता की बात की जाए दोस्तों कि एक मनुस्त की चम्ता दो लड़कों के बराबर है या एक औरत की चम्ता तीन पुरुष के बराबर है दोस्तों तो चम्ता की बात की जाएगी दोस्तों तो चम्ता भी यहां पर रहता है दोस दोष्टों ये आपका फार्मूला है इसको आपनोड कर लीजिए दोस्तों और एकदम हवा लगीगा दोस्तों कुछ दिर रुकिए वरका उण टाइम आपको एकदम हवा लगेगा कुछ दिर लुकिए बस देखते हैं दोस्तों आप इसका स्क्रीन सॉर्ट ले लिजिए अप पाइतालिस आदमी किसी काम को बारा दिन में समाप्त कर सकते हैं तो तीस आदमी उस कारे को कितने दिन में समाप्त करेंगी दोस्तों क्या कह रहा है पाइतालिस आदमी अर्थात यम्मून बराबर पाइतालिस पाइतालिस आदमी किसी कारे को बारा दिन में समाप्त कर देते ह ने कि D1 बराबर 12 दिन तो तो दोस्तों 30 आदमी अर्थात यम्टू बराबर 30 आदमी उस कारे को कितने दिन में समाप्त करेंगे D2 बराबर वार्ड दोस्तों, तो हमने बताया, क्या बताया, Y1, D1, T1 बराबर Y2, D2, D2 दोस्तों, तो यहाँ पर Y1, D1 है, तो इसलिए Y1, D1 बराबर Y2, D2 हो जाएगा, यह फार्मूला है दोस्तों, Y1 कमान है 45, D1 कमान है 12, Y2 कमान है 30, और D2 कमान निकालना है, यही काट दीजिए दोस्तों छे दूनी 12, 635 और 5, 9, 45 दोस्तों अर्था डीटू बराबर आ जाएगा नव दूना 18 दिन किसी को कहीं भी समस्या हो दोस्तों कमेंट करिए बताईए अभी नहीं समझ में आया होगा दोस्तों अगला कुश्चन देखते हैं समझ में आ जाएगा अगला 30 पंप किसी होज को 32 दिन में भर सकते हैं जी हां दोस्तों अर्थात पंप को हम मनुष्यमाल ले रहे हैं यानि कि यमवन बराबर दोस्तों है 21 पंप और किसी होज को 32 दिन में भर सकते हैं यानि कि D1 बराबर दोस्तों 32 दिन तो कह रहा है कि उस होज को 28 दिन में भरने के ल गया है लेकिन यह दिया गया है कि भरा कितने दिन में जाए दोस्तों 28 दिन में भरा जाए कितने दिन में भरा जाए दोस्तों 28 दिन में भरा जाए तो हल कर लिजे मैंने बताया है सूत्र दोस्तों यह मुवन डीवन बराबर यम टू डीटू दोस्तों तो यह मुवन है आपक देखे 4194, 4832 अर्थार दोस्तों यम्टू बराबर आजाएगा आर्ट तरीक 24 पंप तो दोस्तों चूकि यम्वन आपका ये पंप है इसलिए यम्टू आजाएगा 24 पंप अब देखें प्रस्ट में क्या कह रहा था दोस्तों कह रहा था कि 28 दिन में भरने के लिए कितने अत आत्रीक्त पंप लगाए जाएए आत्रीक्त पंप लगाए जाएं मतलब दोस्तों 21 पंप तो पहले ही लगाए गए थे कितने explaining what every दोस्तों चूकि दिन में कितने और। सही option हो जाएगा जो हमारा सही option हो जाएगा वो हो जाएगा option number C option number C इसका सही जवाब हो जाएगा किसी को कहीं भी समस्चों comment करिए किसी को सहीं कहीं भी समस्चों comment करिए और बताइए समझ में आया की नहीं बिसाल अविसेक आसीस दिली पंकज मोहित बताईए आप लोग समझ में आया कि नहीं दोस्तों बताईए धनराज आप भी बताईए नील प्रताब बताईए समझ में आया कि नहीं दोस्तों आकित भदोरिया आप भी बताईए कि समझ में आया कि नहीं तो देख रहा हो दोस्त साथ दिन में एक टैंक को भरते हैं दोस्तों पंद्रा पंप हमने लगा दी और साथ दिन में वो पंद्रा पंप एक टैंक भर देते हैं अगर जो है अगर हम पांच दिन में ही भरना चाहते हो तो कितने पंप और लगा दे दोस्तों तो सुनिएगा मतलब पंद्रा पंप लग दिये जाएं दोस्तों पंद्रा पंप लगा दिये जाएं तो साथ दिन में एक टैंक भर देते हैं दोस्तों साथ दिन में एक टैंक भर देते हैं और अगर यही टैंक दोस्तों पांच दिन में भरना हो पांच दिन में भरना हो तो कितने पंप लगा दें कितने पंप लगा द दोस्तों उसी तरह ये भी लेगा अर्था दोस्तों ये यमवन हो जाएगा डीवन हो जाएगा ये यमटू हो जाएगा डीटू हो जाएगा यानि कि यमवन डीवन बराबर यमटू डीटू जी हां दोस्तों यमवन डीवन बराबर यमटू डीटू और यमवन कमान कितना है 50 ऐउन का माल कितना साथ यपु कमान ग्याद करना है और डीटू कमान पाच है दोस्तों देखेट यह 15 दोस्तों और थातों वराबर साथ त्रिक 21 पंप जी हां दोस्तों 21 Sself आप देख रहे होंगी दूस्तों कि उसमें आइंसर नहीं मिल रहा है परिषान दोस्तों पहले प्रष्ण पढ़िए क्या कह रहा है कह रहा है कि पंप अतरीक्त लगा दिया दोस्तों कि कितने pump अतरीक्त लगा दिये जाएं मतलब पहले 15 पंप लगाए थे आप अब 21 पंप हो गया टोटल तो कितना pump एश्टरा लगा गया दोस्तों यानि कि अतरीक्त Pumps कितने लगाए गए looks दोस्तों हम देख रहे हैं 14 में से 21 में से 15 घटा डीजिए दोस्तों 15 छे 21 इसका मतलब दोस्तों 6 Pump 6 Pump दोस्तों अत्रिक्त लगाए गए तो यह था हमारा प्रश्न दोस्तों Question No 3 आगे चलते हैं Question No 4 पर क्या कह रहा है देखिएगा कुश्चन नमबर 4 क्या कह रहा है दोस्तों देखिएगा लिखा हुआ है लिखा हुआ है दोस्तों कुश्चन नमबर 4 कि 36 आदमी किसी कारे को 18 दिन में समाप्त करते हैं तो उसी काम को 27 आदमी कितने दिन में समाप्त करेंगे उसी कारी को 27 आदमी कितने दिन में समाप्त करेंगे तो दोस्तों क्या कह रहा है 36 आदमी किसी कारी को 18 दिन में समाप्त करते हैं मतलब यम बराबर दोस्तों 36 यम 1 बराबर 36 36 आदमी किसी कारी को 18 दिन में समाप्त करते हैं D1 बराबर 18 दिन तो वही कहा है कि 27 आदमी उस काम को कितने दिन में समाप्त करेंगे दोस्तों अर्थात M2 बराबर 27 आदमी और D2 बराबर दोस्तों कि 27 आदमी उस काम को कितने दिन में समाप्त करेंगे तो हल कर लीजे दोस्तों M1 D1 बराबर M2 D2 तो M1 का मतलब 36 दोस्तों D1 का मतलब 18 बराबर YM2 का मतलब 27 और D2 का मान निकालना है दोस्तों मतलब 9.327 दोस्तों 9.18 3.93 12.36 अर्था D2 का मतलब हो गया दोस्तों 24 दिन इसका मतलब यह हुआ दोस्तों कि अगर 27 आदमियों को लगा दिया जाए तो कितने दिन में काम पूरा हो जाएगा दोस्तों 24 दिन में पूरा हो जाएगा बताएए दोस्तों समझ में आया कि नहीं और अगर समझ में आ गया हो दोस्तों तो लाइक करिए तुरत लाइक करिए दोस्तों और जैह हिंद लिखे दोस्तों जय हिंद लिखे दोस्तों और अगर समझ में आ गया हो तो लाइक करिए और देख रहा हूं दोस्तों बहुत कम लोग देख रहे हैं मैंने कहा दोस्तों क्लास तभी चलेगी इसलिए दो दिन मैं जो बंद किया था दोस्तों इसलिए बंद किया था कि आपकी संख्या देख करके दोस्तों पढ़ाने का जोस नहीं होता है और हम लोग एईरफोर्ट के स्टूडेंट है दोस्तों याद रखिएगा सर्फ रोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है तो दोस्तों आप लोग की संख्या हमें मोटिवेट करती है और हमारी पढ़ाई आपको मोटिवेट करती है जब हमारा और आपका संबंध बना रहेगा दोस्तों तो इसी तरह classes लगातार चलती रहेंगी और आप एक दिन सफलता जरूर प्रात करोगे दोस्तों ये हमारा वादा है आपसे तो like करिए, share करिए, comment करिए दोस्तों जादा से जादा like करिए, जादा से जादा share करिए दोस्तों आपका अपना परिवार है, the speed history आपका खुद का परिवार है दोस्तों और आप अपने परिवार की सहायता जरूर करिए दोस्तों तो देखते हैं कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताएए कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताएए अगला कुश्यन देखते हैं दोस्तों अगला कुश्यन आपकी स्क्रीन पर लगा होगा क्या कह रहा है देखिएगा और ये कुश्यन दोस्तों अच्छा कुश्यन है ये कुश्यन अच्छा कुश्यन है कह रहा है कि किसी छात्रावास में 150 छात्रों के लिए 70 दिन के लिए भो तस दिन बाद 30 शातर अत्रिक्त सामिल हो जाते हैं तो भोजन सामगरी अब कितने दिन चलेगी दोस्तों। इस तरह का जो सवाल होगा उसको हम लोगों ने देखा तीन कुश्चन में दोस्तों आपको प्रैक्टिस करने के लिए कुश्चन दूंगा दोस्तों कहीं भी समस्या होगी दोस्तों कमेंट करिएगा याद रखिएगा कि एक कुश्चन इस नियम से बनता है क्योंकि आप है दोस्तों जर्नल एवाइरेंस तो दोस्तों सारी चीजे उसी 30 कुश्चन में रहती है तो इसलिए एक कुश्चन या दो कुश्चन टार्गिट किया जाता है इस चैप्टर से आपको एक कुश्चन मिलेगा दोस्तों अभी मैं बताऊंगा आज आपका ये चैप्टर क्लियर हो जाएगा दोस्तों जितने टाइप के आपके पूछे जा सकते हैं दोस्तों वो सारे टाइप हम लोग पढ़ेंगे बस आपका काम है दोस्तों लाइक करते रहे हैं सेर करते रहे हैं कमेंट करते लिए दोस्तों तो चलिए देखते हैं दोस्तों क्या कह रहा है कुश्चन दोस्तों एक सो पचास चात्रों के लिए मतलब दोस्तों चात्र कितने हैं यानिकि एक सो पचास हैं या फिर यस्वन कर देता हूं दोस्तों यस्वन कर देता हूं एक सो पचास चात्र हैं दोस्तों और एक सो पचास चात्रों के लिए सत्तर दिन तक का भोजन समगरी है दोस् दोस्तों, सत्तर दिन का, अगर एक सो पचास चात्र दोस्तों डेली खाएं, एक सो पचास चात्र अगर डेली खाएं, तो सत्तर दिन भोजन चलेगा उनका, सत्तर दिन भोजन चलेगा दोस्तों, वहीं आगे कह रहा है कि दस दिन बाद, तीस चात्र अतरीक्त आ जाते हैं दो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों इसका मतलब हुआ कि ये 156 जो है दोस्तों ये 156 कितने दिन तक भोजन किये दोस्तों ये 156 दस दिन तक भोजन किये मतलब दोस्तों क्या हुआ कि अगर 156 रहते सुनिए अगर 156 रहते दोस्तों तो 70 दिन में भोजन समाप्त होता उसी तरह है जोस्तों जैसे अगर 150 मनुष्य लगा दिये जाएं तो 70 दिन में काम समाप्त हो जाएगा जोस्तों अर्थात 150 इंटू 70 या मोन इंटू D1 वही लिखा मैंने बराबर दोस्तों क्या कह रहा है कि 150 आदमी अर्थात 10 दिन तक 10 दिन तक इन्होंने भोजन किया और 10 दिन के बाद 30 लोग और सामिल हो गए दोस्तों तो 10 दिन तक इन्होंने भोजन किया अर्थात 150 इंटू 10 10 दिन तक दोस्तों इन्होंने भोजन किया तो 150 इंटू 10 और प्लस 10 दिन के बाद हुआ क्या दोस्तों 30 लोग और आ गए कहीं समस्य हो दोस्तों बताइए क्या कह रहा है सुनिएगा कह रहा है कि 156 70 दिन में भोजन खतम कर सकते थे मतलब अगर हम भोजन को कारिय मान ले दोस्तों तो 156 अगर लग जाते तो 70 दिन में उस कारिय को समाप्त कर देते या उस भोजन को समाप्त कर देते लेकिन हुआ क्य दस खाएंगे वहीं दोस्तों दस दिन खाने के बाद हुआ क्या कि 30 लोग और आगे दोस्तों मतलब पहले 150 लोग थे पहले 150 लोग थे अब 30 लोग और आ गए अर्थात 180 लोग हो गए और इंटू का तो अब देखिए दोस्तों 150 इंटू 70 बराबर 150 इंटू 10 प्लस 180 इंटू का तो यहीं का निकाल लीजिए थमको यह पता चल जाएगा कितने दिन में भूजन समाप्त होगा दोस्तों चलिए कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं होगी दोस्तों आगे चलते हैं पंद्रास इसमिस घटा दीजिए दोस्तों तो 9000 आ जाएगा और बराबर हो जाएगा दोस्तों 180 इंटू का अब देखिए 0000 कड़ गया 9200 नहों इक अन्नम नो और 20ött हएग 767 इसका मतलब हुआ दोस्तों कि जो जब लोग बढ़ गए दोस्तों जब लोग बढ़ गए तो भोजन कितने दिन में चलेगा कै रारा दोस्तों भोजन सामगरी अप कितने air दिन चलेगी दोस्तों तब कितने दिन चलेगी मतलब पचास दिन चलेगी अर्थात आपसर नंबर सी आपका सही होगा दोस्तों बताइए समझ में आया कि नहीं अभी नहीं आया होगा दोस्तों देखते हैं अगला कुश्चन अगला कुश्चन देखते हैं दोस्तों और एक प्रिटाम क्लियर हो जाएगा दोस्तों मैंने कहा कि जब तक जब तक आपका क्लियर नहों तब तक आप देखते रहे हैं और निश्ची थी क्लियर हो जाएगा कह रहा है कि एक छावनी में एक छावनी में पंचान्वे साइमिकों के लिए 200 दिनों की खाद सामगरी उपलब्ध है मतलब मिर्र अगरह दोस्तों पंचान्वे साइनिक होते दोस्तों तो 200 दिन तक भोजन करते पंचानवे साइनिक होते दोस्तों तो 200 दिन तक भोजन करते तो एक बार साइनिक वाला कुश्टया ना गया दोस्तों तो जैहें लिखें दोस्तों एक बार जय हिन लिखे दोस्तों लगना चाहिए कि हम लोग आर्मी के स्टूडेंट है एरफोर्स के स्टूडेंट है दोस्तों सेना के स्टूडेंट है और भारत माता के प्रेमी हैं हम लोग तो इसलिए एक बार जय हिन लिखे दोस्तों क्या कहरा है सुनिएगा कि 95 सैनिकों क कैम्प छोड़ कर चले जाते हैं दोस्तों पांच दिन बाद 30 लोग चले जाते हैं मतलब पांच दिन तो ये लोग खाएंगे ही ना दोस्तों पांच दिन जो है 95 लोग जो है 5 दिन खाएंगे दोस्तों तो अर्थात 95 इंटू 5 हो गया फिर कह रहा है कि 30 सैनिक कैम्प छोड़कर चले जाते हैं दोस्तों तो 95 सैनिक थे और 30 सैनिक कैम्प छोड़कर चले गए दोस्तों तो 65 सैनिक बचे तो 65 सैनिक अर्थात कितने दिन में भोजन समाप्त क कर देंगे यह कुशन दोस्तों समझ में आया की नहीं बताईए अर्थात जब पंचानवे सइनिक थे तो 200 दिन भोजन करतें तो समाप्त होता दोस्तों लेकिन हुआ क्या कि 5 दिन तक तो यह लोग भोजन किये मतलब 95 इंटू 5 तो 5 दिन तक भोजन किये दोस्तों और 5 दिन के बाद 30 लोग कैम छोड़ कर चले गए तो 95 लोग थे और कितने बचे दोस्तों 65 बचे तो 65 इंटू का हो गया अब देखिए दोस्तों इसी को सॉल्व कर लिजिए तो 2 पंचे 10 की 0 हसी लगन 1 2 9 18 अब देखिए इसको इधर लेकर आजाएए तिये हो जाएगा उनीस हजार दोस्तों माइनेस चार सो पचतर बराबर 65 इंटू का दोस्तों अब इसको जब साल करेंगे दोस्तों तो 25 करेंगे पांसो हो जाएगा अर्थात 18525 दोस्तों यह पराबर 65 इंटू का अब देखिएगा इसको काट दीजिए दोस्तों 595 15 15 15 फिर यहाँ पर जब करेंगे तो 535 15 15 दोस्तों आब 13 से काट ये तो 13 करनम 13 दोस्तों 13 25 24 भचा भई देखिए इसको काटेंगे तो 13702 26ma तरा 26 ग्यारा अथात 110 बन गया और और फिर से करेंगे दोस्तों तो 110 हो जाएगा हमारा अर 13 98 1370 relationships यह 117 दोस्तों तो आठ बार जाएगा तेरा अठ्ठ्ठ एक चौविस कि चार असलेकन दो और आठिक अनवाध्व दो दोस्तों एक 104 और चे और तेरा पटिपैसर दोस्तों अर्थात का बराबर का बराबर दोस्तों 280 दिन का बराबर 280 दिन आ गया इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कि अगर अगर दोस्तों 30 साइनिक छोड़ कर चले जाएंगे तो भोजन कितने दिन चलेगा 280 दिन तक चलेगा दोस्तों अर्थात option number C आपका सही है देख रहा हूँ कुछ बच्चे केरेक्सर नहीं समझ में आया सुनिये गा एक बार सुनिये गा मैंने कहा दोस्तों कि तब तक मैं समझाओंगा जब तक आपको समझ में नहीं आएगा दोस्तों कह रहा था कि 95 साइनिक हो कर चले गए दोस्तों तीस साइनिक कैम्प छोड़कर चले गए तो पंचान बेते और हमारे पास बचे कितने दोस्तों 65 बचे तो 65 आदमी कितने दिन खाएंगे दोस्तों 65 इंटू का बस इसी को हमने साल्व कर लिया दोस्तों और थात आ गया 285 दिन इसका मतलब यह हुआ क जो साइनिक हैं वो कितने दिन में भोजन खत्म करेंगे दोस्तों 285 दिन में खात्म करेंगे आगे चलते हैं दोस्तों आगे चलते हैं आगे चलते हैं दोस्तों देखिएगा कह रहा है प्रस्ण कह रहा है दोस्तों इसी नियम का एक प्रस्णोर देखता हूं इसी नियम का एक प्रस्ण और देखता हूँ और प्रस नंबर ठीक है 49 देखती हैं कह रहा है एक दुर्ग सेना के पास सुनिए दोस्तों एक दुर्ग सेना के पास एक निश्चित दिनों के लिए खाद सामगरी थी दोस्तों एक दुर्ग सेना के पास एक निश्चित दिनों के लिए खाद सामगरी थी दस दिन के बाद सैनिकों का एक बटे पाँच भाग पलायन कर गया मतलब सैनिकों का एक बटे पाँच भाग दोस्तों चला गया दस दिन बाद फिर क्या कह रहा है कि और यह पाया गया कि रसद अब उतने ही दिन चलेगा जितना पहले अवद ही थी जी हां दोस्त अब उतने ही दिन चलेगा दोस्तों जितना की उसकी दोस्तों जितना की इसकी आवड थी तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आखिर है क्या तो अब माल लीजिये दोस्तों मान लीजिये कि जो आपका दुर्ग है निश्चित दिनों के लिए रसद सामगरी थी दोस्तों तो मान लीजिये दोस्तों सेना जो थी मान लीजिये सेना दोस्तों यक्स थी और समय जो था समय जो था टी था मतलब दोस्तों अगर यक्स सेना रहती और टी समय तक खाती दोस्तों तो भोजन आपका समाप्त होता यक्स सेना रहती और टी समय तक खाती दोस्तों तो आपका भोजन समाप्त होता लेकिन हुआ क्या क्या कहना देखीगा 10 दिन के बाद अर्थात ये यक्स साइनिक 10 दिन तक भोजन किये और 10 दिन के बाद साइनिकों का 1 बटे 5 भाग चला जाता है 10 दिन के बाद साइनिकों का 1 बटे 5 भाग चला जाता है मतलब पहले यक्स साइनिक थे और अब कितने भाग चले गए दोस्तों सुनिएगा यहाँ पर देखिएगा यक्स साइनिक थे यक्स साइनिक थे दोस्तों और यक्स में से यक्स बटे 5 भाग चले जाते हैं दोस्तों अर्था बचेंगे कितने 4 यक्स बटे 5 भाग बचे मतलब यक्स माइनिस यक्स बटे 5 कैसे हुआ समझ में आया यक्स साइनिक थे हमारे पास और यक्स बटे 5 चले जाते हैं तो बचेंगे कितने दोस्तों यक्स, माइनिस, यक्स बटे 5 अर्था 4 यक्स बटे 5 सैनिक बचें तो वही चीज है दोस्तों 4 यक्स बटे 5 सैनिक और कह रहा था कि 1 बटे 5 हुआ भाग पलायन कर गया आगे लिखा है रसद अब उतने ही दिन चल पाएगा जितना की पहले दोस दोस्तो टी दिन चलता और अभी भी दोस्तो टी दिन ही चलेगा अभी भी टी दिन ही चलेगा तो चलिए यहीं सॉल्व कर लेते हैं दोस्तो यक्स इंटू टी बराबर यक्स इसमें भी है यक्स इसमें भी है कामन ले लीजिए 10 प्लस 4 बटे 5 टी दोस्तों यक्स से यक्स कट T-4 T-10 अब देखिएगा इसका इसका गुड़ा कर देंगे दोस्तो पांस दामा पचास अर्था T बराबर कठिन नहीं है दोस्तो बिल्किल भी कठिन नहीं है परेशान मत होएगा अगर ना आ रहा हो तो परेशान मत हो एगए दोस्तो इस कि नियम में रखेंगे दोस्तों एक एक प्रश्ण अपने दिमाग में रखेंगे आप इसको एक बार देखिए दो बार देखिए तीन बार देखिए दोस्तों बीडियो पड़ी रहेगी आप इसको बार बार देखिए और आपको निश्यत ही समझ में आएगा दोस्तों मैंने क्या बताया कि जो कह रहा है जैसे अगर यक्स सेना होती है और टी समय में समाप्त होता तो यक्स सेना अगर टी समय खाएगी तो भोजन आपका पूरा खतम हो जाएगा दोस्तों लेकिन हुआ क्या कि दोस्तों 10 दिन तक तो ये लोग भोजन किये यक्स इन्टू 10 हो गया लेकिन 10 दिन के बाद 1,5 लोग चले जाते हैं एक बटे 5 भाग चला जाता है दोस्तों तो टोटल यक्स सैनिक थे और यक्स में से एक बटे 5 चले जाते हैं तो हमारे पास बचेंगे दोस्तों 4 x बटे 5 सैनिक वही है दोस्तों 4 x बटे 5 into t रिखा मइने फिर देखिये दोस्तों यक्स इन्टू टी बराबर यक्स और दस प्लस फोर अपान फाइव ती दोस्तों और इसको हल कर लिया अर्था टी बराबर पचास दिन आ गया बताईए किसी को कहीं दिक्कत है दोस्तों किसी को कहीं भी दिक्कत हो दोस्तों कमेंट करिए क्या इस नियम का एक कुष्यन और बतावगे तो चलिये ठीक है अगर जो किसी को दिक्कत होगी तो मैं एक बार फिर से से पता दूँँ गा आपको भी हमर को दूँँगा बाद में ठीक आपके फैकन इन पर भीज और सुनिए दोस्तों अगर कह दिया जाए सुनिए गा कह दिया जाए राम एक काम को दस दिन में पूरा करता है स्याम उसी काम को पंद्रा दिन में पूरा करता है तो दोनों मिल करके उस काम को कितने दिन में पूरा कर लेंगे सुनिए दोस्तों राम किसी काम को 10 दिन में पूरा करता है स्याम उसी काम को 15 दिन में पूरा करता है तो दोनों मिल करके उस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे जब भी दोस्तों इस तरह का सवाल हो तो आप कुछ मत करिए केवल आर से हो गया राम दोस्तों कितने दिन में खतम कर रहा है 10 दिन में 10 से हो गया स्याम दोस्तों कितने दिन में समाप्त कर रहा है 15 दिन में ऐसे दोस्तों कर लीजिए करने के बाद दोनों का LC में ले लीजिए ऐसी कोई गिंती बताइए ISC को एक इंती बताईए जो आपको 10 में भी मिल जाए और जो आपको 15 में भी मिल जाए देख रहा हूँ दोस्तों बहुत कम लोग देख रहे हैं मैंने कहा कि अगर आप लोग अपनी संख्या को कंट्रोल नहीं करेंगे दोस्तों तो क्लासेज नहीं चलाई जाएंगी आप ऐसी कोई गिंती ढूड़िये जो 10 के पहाड़े में भी मिल जाए और 15 के पहाड़े में भी मिल जाए लेकिन बड़ी से बड़ी संख्या दोस्तों नहीं छोटी से छोटी संख्या अर्था दोस्तों हम देख रहे हैं अगर हम 30 ले ले दोस्तों तो 30 आपका 10 के पहाड़ी में भी मिल जाएगा और 30 आपका 15 के पहाड़ी मिले जाएगा लिखने के बाद दोस्तों इससे काटिए देखे 10 तियाई 30 15 दूनी 30 दोस्तों इसका मतलब आर प्लस यस हो गया आर प्लस यस हो गया कितना दोस्तों 3 दो 5 तो आर प्लस यस बराबर हो गया दोस्तों 5 इसको जोड़ देंगे यहां पर जो निकालते हैं न दोस्तों, यहां पर जो निकालते हैं वो हमारा एक दिन का काम रहता है, एक दिन का काम रहता है दोस्तों, जो यहां पर तीन और दो निकाले हैं, अर्थात राम जो है, राम एक दिन में तीन यूनिट काम करेगा, और स्याम जो है एक दिन में दो यूनिट काम करेगा दोस्तों मतलब कि राम एक दिन में तीन यूनिट काम करेगा स्याम एक दिन में दो यूनिट काम करेगा तो दोनों मिल करके एक दिन में कितने यूनिट काम करेंगे दोस्तों पाच यूनिट काम करेंगे और टोटल कार है दोस्तों 30 यूनिट तो अर्था काम किया है तो अरफा फी 5 खंगतीज कितने दिन में हो जाएगा जोस्टों छे दिन में हो जाएगा बिल्कुल भी परेशान मत हो यज़ी दो स्मझा यजिद तब तक समय करए जब तक आपको समझ're का 15 दिन में करता है और किसी काम को 15 दिन में करता है तो दोनों मिल करके उस काम को किसे दिन कर लेंगे दोस्तों तो जब भी इस तरह का प्रस्ना आजाए जब भी इस तरह का प्रस्ना आजाए बिलकुल भी परिसान मत होईएगा केवल आप ऐसी गिंती ढूड़िए जो दोनों के पहाड़े में जो मिल जाए अर्थात 15 और 20 के पहाड़े में ऐसी कौन सी गिंती है जो मिलेगी दोस्तों तो हम जान रहें दोस्तों 15-25, 35, 35, 64, 60 अर्थात 60 है कैसी गिंती है दोस्तों 60 कैसी गिंती है जो 15 के पहाड़े में भी है और 20 के पहाड़े में भी है इसका मतलब हुआ दोस्तों आर प्लस पी दोनों दोस्तों दोनों एक दिन में कितना कर रहे हैं दोस्तों चार तीन साथ यूनिट कर रहे हैं दोनों एक दिन में कितना कर रहे हैं दोनों मिल करके एक दिन में दोस्तों साथ यूनिट कर रहे हैं तो आर प्लस पी जो नहा हैं पूरा कारी करेंगे दोस्तों कितने दिन में करेंगे देखिएगा 60 बटे 7 हो जाएंगे दोस्तों टोटल साथ यूनिट काम है और दोनों मिलकर एक दिन में 7 यूनिट कर रहे हैं तोещision भदे साथ हो जाएगा और यही काच हो जएगे दोस्तों 556 indigenous 84 बटे 7 दीन जी हां दोस्तों आठ सही चार बटे साथ दिन अर्था दोनों मिल करके दोस्तों आठ सही चार बटे साथ दिन में पूरा कार कर लेंगे कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों किसी को कमेंट करिए किसी को कहीं भी दिक्कत हो दोस्तों कमेंट करिए और बताइए कि कहां पर दिक्कत है आगे चलते हैं दोस्तों आगे चलते हैं देखिएगा आगे चलते हैं दोस्तों मोहित किसी कारे को मोहित किसी कारे को सुनिएगा मलिक राओ दोस्तों मोहित किसी कारे को 30 दिन में पूरा कर सकता है मोहित किसी कारे को 30 दिन में पूरा कर सकता है और मोहित किसी कारे को 30 दिन में पूरा कर सकता है और सुरेश उसी काम को 15 दिन में पूरा कर सकता है तो दोनों मिल करके उस कारे को कितने दिन में पूरा करेंगे दोनों मिल करके उस कारे को कितने दिन में पूरा करेंगे दोस्तों अर्थात यम प्लस यह सम को निकालना है तो मैंने कहा दोस्तों IC कोई संख्यालीजिये जो दोनों से कड़ जाए तो 30 देख रहे हैं अगर हम 30 ले ले दोस्तों तो 31 तीस और 15 दोनी 30 दोस्तों अर्थात दोनों मिल करके एक दिन में कितना यूनिट कर रहे हैं दोनों मिल करके दोस्तों 10 दिन में कारे समाप्त कर देंगे बताएए ये नियम समझ में आया की नहीं दोस्तों इसी का एक नियम और देखते हैं दोस्तों जैसे अगर कह दिया जाए A प्लस B मिल करके किसी कारे को 10 दिन में करते हैं ए प्लस बी मिल करके किसी कारे को 10 दिन में करते हैं और बी अकेला उस कारे को 20 दिन में करता है तो तो ए अकेला उस कारे को कितने दिन में करेगा तो दोस्तों चाहे आपको दोनों मिल करके निकालना हो और चाहे आपको अकेले का निकालना हो काम भी करेंगे सबसे पहले दोस्तों सबसे पहले इसका वो ले लीजिए अर्था 30 इसका LCM ले लेंगे 10 तीयाई 30 हो जाएगा और 31 हो जाएगा दोस्तों ठीक मतलब A और B A और B का एक दिन का काम 3 यूनिट है B अकेले का एक दिन का काम एक यूनिट है तो ए अकेले का एक दिन का काम कितना हो जाएगा दोस्तों अर्था तीन में से एक घटा देंगे तो दो आ जाएगा और पूरा काम कितने दिन में करेगा दोस्तों पूरा काम कितने दिन में करेगा टोटल 30 यूनिट है और एक दिन में दो यूनिट कर रहा है तो 30 बटे 2 बराबर 15 दिन दोस्तों, यही आ जाएगा answer, मतलब सबसे पहले हम निकाल लेंगे दोस्तों, अब अगर कहेगा अकेले का, तो जो दोनों वाला दिया गया है, उसमें से इसको घटा देंगे दोस्तों, तो इसका अकेले का एक दिन का काम आ जाएगा, दो यूनिट, टोटल 30 यूनिट है दोस्तों, तो 30 बटे 2 अर्थात कितना आ जाएगा दोस्तों, 15 दिन, यह तो सब को समझ में आ रहा है कि यह 30 कहां से आया, इसी का LCM ले लेते हैं दोस्तों, इसी का LASA ले लेते हैं दोस्तों, और वही लिख लेते हैं, और वही हल कर लेते कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तों बताईए इस नियम का दोस्तों एक कुश्चन और मैं बताता हूँ इस नियम का दोस्तों एक कुश्चन और बताता हूँ और वो कुश्चन क्या है सुनियेगा कह रहा है कि मोहित मोहित प्रदीप के साथ मिल करके किसी कारे को मोहित प्रदीप के साथ मिल करके किसी कारे को 15 दिन में पूरा कर लेते हैं ठीक दोस्तों 15 दिन में पूरा कर लेते हैं उसके बाद कह रहा है दोस्तों प्रदीप अकेला उस कारे को 20 दिन में पूरा कर लेता है प्रदीप अकेला उसकारे को 20 दिन में पूरा कर लेता है तो मोहित अकेला उसकारे को कितने दिन में पूरा करेगा दोस्तों तो सबसे पहले यह निकाल लिए कि मोहित का एक दिन का काम दोस्तों क्या है तो हम देख रहें दोस्तों अर्था 30 इसमें LCM ले लेंगे इसका मतलब ऐक दिन का कामny यूझित है तो यम अकेले का एक दिन का काम हो जाएगा दोस्तों चार माइनश तीन अर्ठात एक यूणिट हो जाएगा समझ में आया जोस्तों कि एक यूणिट कहाँ से आया जब भी आपको दो में से एक घटाना रहे अर्थात एक का निकालना रहे तो वहां पे घटाया जाता है और जब जोड़ना रहे दोस्तों अर्थात मिलकर करेंगे तो जोड़ा जाता है तो देख रहा हूं दोस्तों मोहित अकेला जो है एक दिन में एक यूनिट कर रहा है और टोटल हमारे पास 60 यूनिट है अर्थात पूरा कार्य पूरा कार्य जाएगा, बताइए किसी को कहीं पर समस्या हो दोस्तों, किसी को कहीं भी समस्या हो दोस्त बताइए, तो ये था दोस्तों work and time का जो प्रस्ण पूछा जाता है आपके exam में ज्यादा hard प्रस्ण नहीं पूछा जाते ज़्यादा hard प्रस्ट नहीं पूछ जाते दोस्तों और बाकी बताने के तो मैं इतना hard बता दूँ दोस्तों कि CGL लेबल का आपको जो पूछा जाता है वो मैं बता सकता हूँ लेकिन दोस्तों जो आपके एजाम में आना है सिर्फ वहीं बताना है दोस्तों तो ये था और आगे हम लोग कल चर्चा करेंगे दोस्तों कल चर्चा करेंगे इसी के अगली कड़ी पर दोस्तों जिसमें आपकी पानी और टंकी के सवाल रहेंगे दोस्तों जिसमें आपका पा यह एक तंकी में दो टोटी लगी है यदिक्टो पहरी तोटी खोल दी जाए तो टंकी आठ घंटे आते भर जाती है और गोरे लुदू सीघ्ञालता करेंगे तो देखते रहें और अगर अभी तक पंस्त्राइब नहीं किया जोस्तों कर लीजिए यह आपका करदा बिबनता है दोस्तों और ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा लोग को देखने के लिए बोला कीजिए दोस्तों तो कहीं पर कोई भी समस्य हो दोस्तों आप कमेंट कर सकते हैं वाटसब पर भेज सकते हैं टेली ग्राम पर भेज चकते हैं सारी चीजे हमने आपको बताई हैं दोस्तों तो मिलेंगे अगले वीडियो में नमस्कार अगले वीडियो में नमस्कार